अच्छे और मज़ेदार म्यूज हिंदी में देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में रहे बेल आइकॉन को दबा दीजिए बढ़ती उम्र के साथ ही बाल सफेद होने लगते हैं लेकिन आजकल तो छोटी उम्र की महिलाओं में भी यह समस्या देखी जाती है सफेद बालों को काला करने के लिए वे कई तरह के कैमिकल युक्त हेयर डाइका इस्तेमाल करती हैं जिससे बालों को नुकसान पहुचता है ऐसे में रसोई में इस्तेमाल होने वाली कुछ चीजों से सफेद बालों को फिर से काला किया जा सकता है आईए जानिये ऐसे ही कुछ तरीकों के बारे में 1. काली मिर्च सफेद बालों को फिर से काला करने के लिए काली मिर्च का इस्तेमाल किया जा सकता है इसके लिए साबुत काली मिर्च को पानी में उबालने और थंडा होने के बाद इस पानी से सिर्धू लें हफ्ते में 2 रिंड 3 बा, रह ऐसा करने से सफेद बाल काले होने लगेंगे 2. कौफी, इसके लिए कौफी या चाई पत्ती को पानी में उबाल लें और ठंडा होने पर इससे बालों को धुएं 2 दिन लगातार ऐसा करने से सफेद बाल फिर से काले हो जाएंगे 3. प्याज, बालों को काला करने के लिए प्याज को पीस कर उसका पेस्ट बना लें इसे बालों में लगाएं और कुछ देर बार सिर धूलें 2 दिन इस पेस्ट को सिर में लगाने से बालों में चमक भी आएगी और वे काले भी हो जाएंगे 4. दही, हरी, मेहदी में दही मिलाकर पेस्ट बना लें और बालों में लगाएं एक खंटे के बाद बाल धूलें इस उपाय को पूरा हफ़ता बालों में लगाने से वे काले हो जाएंगे 5. कड़ी पत्ता कुछ कड़ी पत्तों को पानी में डाल कर एक खंटे के लिए भिगो कर रख दें और फिर इस पानी से बालों को धोएं रोजाना ऐसा करने से सफेद बाल दुबारा काले होने लगेंगे अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और कमेंट में अपने सुझाव दीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद